भारत चीन सीमा विवाद को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi, गृहमंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ पर लगातार हमला कर रहे हैं। Rahul Gandhi ने एक बार फिर पूछा कि क्या चीन ने Ladakh में भारतीय क्षेत्र पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने ट्वीट किया कि हमारे रक्षा मंत्री हाथ के चुनाव निशान पर बयानबाजी कर रहे हैं, मगर वो इस सवाल का जवाब दे सकते हैं कि क्या Ladakh में भारतीय इलाकों पर चीन ने कब्जा कर लिया है। गृहमंत्री अमित शाह ने रविवार को कहा था कि भारत की रक्षा नीति की विकार्यता बढ़ी है। पूरी दुनिया ये मानती है कि अमेरिका और इसराइल के बाद अगर कोई देश है जो अपनी सीमाओं की रक्षा करने में समर्थ है तो वो भारत है। इस पर Rahul Gandhi ने गृहमंत्री पर हमला करते हुए ट्वीट किया था, सबको मालूम है सीमा की हकीकत, लेकिन दिल के खुश रहने को शाह यद्द से ख्याल अच्छा है। Rahul Gandhi के इस हमले के बाद रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने भी शायरी के जरिए पलटवार किया। उन्होंने लिखा, हाथ में दर्द हो तो दवा कीजिए, हाथ ही जब दर्द हो तो क्या कीजिए। इस दौरान Ladakh में भारत चीन के बीच सीमा विवाद को लेकर तनाव बना हुआ है। दोनों देशों के सैन्य अधिकारियों के बीच बातचीत हुई है और शांतिपूर्ण तरीके से विवाद का हल निकालने की तैयारी हो रही है। Bureau report, Go News.